ध्यान रखिएगा ये हमारे आदिवासी मूलवासी बिरोधी कुछ आदिवासी मूलवासीयों को अपना पॉकेट में रख करके हम लोग के बीच में एजंट बना करके भेज रहा है दो तीन मेना बाद चुनाओ आने वाला है हम लोग आपकी सेवा में लगे हैं लेकिन कुछ हमारे बिरोधी लोग हमारे घाओं द्यात में भोट बटोरने के लिए इदार से उदार हेलिकॉप्टर में घूम रहा है उसे पहले चंदन क्यारी बुकारोजी ले के आप सभी बाताएंग बहने नौजवान साथी बड़े बुजूर्गों को आज इस कारिक्रम में उपस् कुना आप लोग को जोहार करता हूं और हमारे साथ मजपर गन्यमान अतिती गन है हमारे गड़बंदत दल के मंत्री गन है और पदाधी कारी गन है उनका अभी हार्दी का भी नंदन करता हूं बहाँ ज़्यादा समय नहीं लेंगे संचिप्त में बातों को रखेंगे और माशम भी खराब हो रहा है और कारीकोमों में भी हमें जाना है आज हम लोग विशेश रूप से बुकारो जीला के लिए एक नया ध्याय जोड़ने जा रहे हैं एक लंबे समय से इस विशेश पर चिंतन मंथन होता रहा कि बुकारो जीलाल यह दुनिया के मानचित्र में आजादी के वक्त सही इसने अलग पहचान बनाया है एसिया का सबसे बड़ा इस्टिल प्लांट हम लोग का बुकारो इस्टिल प्लांट ही रहा है लेकिन समय आउदी बित्ते बित्ते ना जाने इस जीला में कौन सा रोग लग गया कि इतना बड़ा उद्योग होते हुए भी यहां के लोग दीरे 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 आर्थिक रूप से कमजोर होते गए और आज हम गाओं को देखें और सहर को देखें तो बड़ा ही विपरित इस्तिती देखने को मिलता है कि आज क्या गाओं जियों कात्यों जहां आज सौ साल पहले उसी हालात में दिखता है लेकिन बड़ी एतिहासिक संगर्स इस राज कर रहा है और इसी लिए अलग राज की लड़ाई लड़ी गई कि यहां के कारखाने, यहां के उद्योग और जितने भी यहां पर आर्थिक गतिविद्या होती है उन सब जगों पर हमारे अस्थानिय मोलवासी यहां के आदिवासी लोगों को रुजगार मिले इसको लेकर हमारे बड़े पेवाने पे यहाँ पर लोग विस्थापित भी होते रहे लेकिन जब उद्योग लग जाता है तो इसको लेकर के बनने के बाद ना जाने हमारे विस्थापित लोग कहां गुम हो जाता है समझ में नहीं आता और हमेशा विस्थापित लोग अपना लड़ाय जंग लड़ता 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 कई पिड़ी गुजार देता है लेकिन हक अधिकार जो हमें प्राप्थ होना चाहिए ना व्यक्तिगत रूप से गाहों तक पहुँचा ना सरकारी रूप में भी हमें किसी तरीके से केंद् से सहयोग से मिला बड़ा ही विचित्र है गरीबों को हमेशा लड़ाय लड़ना पड़ता है और आज कि एक एक करके आपका ये सरकार अब बिभिन छेत्रों में एक नई इत्यास गड़ते हुए नया पहचान बनाते हुए यहां के जन जन के लोगों तक पहुँच कर हमारे गाउं का सम्रिदी किसानों का सम्रिदी गरीब गुरुआ आगे कैसे बड़े इस पर हम लोग लगातार काम कर रहे है हम योजना गिनाना शुरू करें तो समय भी बहुत कम पड़ेगा कई ऐसा गाउं आज भी हम लोग का है जहां का लोग ब्लोक आफिस नहीं देखा था बीडियो कौन है सीओ कौन है उस अब नहीं देखा था DCSB का तो बात का दूर है इसलिए हम लोगों ने पहले भी कहा था कि हमारी जो सरकार है ये सरकार राची हेटक्वाटर से नहीं गाउ से चलने वाली ये सरकार है और इसको लेकर हम लोग समय समय पर आपके बीच में सरकार आपके दुआर में गाउ गाउ पंचायत पंचायत में टोला टोला में पदादी कारियों को भेज करके आपकी समस्या और समादान करने के लिए वोग पहुँचे थे आज बहुत बड़े पैमाने पर गाउ के लोग खुसियों से जूम रहे आज इस राज की आदी अबादी जिसको हम महिला समुख कहते हैं आज इस राज की आदी अबादी की महिलाओं को हम लोगों ने महिला समान योजना से जुड़ा जो इस देश में कितिहास बना है जो लगबग पच्चास लाग महिलाओं को हमने जुड़ा है आज हमारी बच्चियों को गाव द्यात में गरीब गुरुआ लोग बच्चियों को बोजा समझता है दसवाँ बारवाँ पास होता नहीं उसके लिए दुला डूनने लगता है आप बेटी हम लोग की बोजा नहीं बलकि संपत्ती बनके रहेगी सावित्री भाई फूलो योजना से हमने उनको जोड़ा है और आने वाला समय में वो इंजिनियर भी बनेगी डॉक्टर भी बनेगी और वकील भी बनेगी पत्रकार भी बनेगी और इस कड़ी में आज हम लोग आपके यहाँ पर बुकार उजिले के सेक्टर बारह में लगबग साथ सौ करोड रुपिया से बनने वाला हम लोग के साथ मंत्री मंडल में रहे जिसको टाइगर जगनात महतो भी बोलते है उनके नाम पर जगनात महतो मेडिकल कॉलेज का अधार सिलाज यहाँ से रखा जा रहा है कितना चुनावती हम लोगों ने देखा कोरोना हम लोगों को ढख लिया पूरा ऐसा इस्तिती हो गया कि पूरा देश लोगडाउन हो गया हाथ, बजार, गाड़ी, मोटर, साब बाज कोई कहीं ने हिल सकता था वो समय भी हम लोग सोते नहीं थे अस्पताल का ठिकाना नहीं, डॉक्टर का ठिकाना नहीं, दवा का ठिकाना नहीं ऐसा बीमारी जिसका आता पता नहीं हम लोगों को तो माता खराब हो गया, करे तो क्या करें लेकिन चौकिदार की तरह 24 घंटा पूरे राज में नजर रखते हुए हम लोगों ने इस राज को सुरक्षित बचाया और आपको याद होगा, कोरोना के समय में आपका ये भाई, हेमन सुरेन और आपका ये बेटा आपके परिवार जनों को दिल्ली ममे मेरा रहे लोगों को कंदा में ढोड़ो करके आपके घर पहुंचाने का काम कर रहा थे और और तो आर उसके बाद क्योंकि ये राज देश का सबसे पिछड़ा राज भी है यहां मजदूर तपके का अधिक, आज भी लोग रहता है, किसान सबसे अधिक रहता है आज किसानों के लिए हम लोगों ने रिन माफी किया आज मदूरों के लिए ऐसा कानून बनाया कि आज देश हो या बिदेश हो कहीं भी जारखंडी कोई मारा जाता है या कोई घटना होता है तो उसको किसी भी तरीके से हम लोग उसके घर तक पहुचाने का काम करते हैं और आज आज ही एक घटना घटी है आपके चंदन क्यारी का ही एक नौजवान नासिक में मजदूरी करने गया था किसी घटना में उसकी मृत्ती हो गई और आज हमारे पोटल में इसकी जानकारी मिली और उसके स्भार्तिक सरीर को सरकार के द्वारा उसके घर तक पहुचाने का काम भी किया जाएगा यह किसी फैक्टरी में काम करते थे और जहां जहां यह घटना होता है अभी कुछ दिन पहले साथ अफरिका से 25-35 लड़का लोगों को लाया वो भी बुकारों का गिरीडी का चंदनक्यारी का लोग था उनको भी हम लोग ढोके लेके आए उन लेकिन वो लोग को जिन्दा लेके हम लोग लेके आपाए लेकिन आज यह नौजवान किसे घटनामिन की मृत्ति हो गए लेकिन आज जो पहले होता था जहां मर गया वहीं पड़ गया घर नहीं ला सकता था कोई मजदूर अपना बाल बच्चालों को अपना परिवार जनों को लेकिन आज कहीं भी कहीं राज के देश के दुनिया के किसी कोने में भी रहती है कहीं कुछ नहीं हो सकता लेकिन पहले कहां गायब हो गया कहां मर जाता था कुछ भी पता नहीं आज यहां पर हजार बारत सो करोड़ रुपय का योजनाओं का सिल्यान्यास उद्धाटन हुआ है और निश्यत रूप से जिस तरीके से आज हम लोग निरंतर आप लोगों के बीच में गरीब राज होने के नाते गरीब गुरुवा के सेवा में बुड़ा बुजूर्गों को पेंशन से लेके महिलाओं को सम्मान रासिस से लेकर के हमारे नौजवानों को पढ़ने लिखने का किसानों का रिंग माफी से लेकर के हमारे गाव द्याद जहां गरीब तबका का लोग राता है एक एक रुपिया जोड़ जोड़ करके अपना घर दुआर चलाता है आज उन सभी गरीबों का हम लोगों ने बकाया बिजली भी माप कर दिया और 200 यूनिट का बिजली भी फिरी दे दिया हम इसलिए बहुत ज़्यादा नहीं कहना चाहेंगे अभी और भी कारिक्राब में हैं हम आप लोगों से जानना चाहते हैं सरकार बढ़िया काम कर रही है कि नहीं कर रही है बताओ आप लोग को अच्छा लगा सरकार का काम मैया सम्मान अच्छा लगा सावित्री भाई भूले योजना अच्छा लगा आपका आशिरवाद हम लोगों पर रहेगा ना चलिए बहुत बहुत धन्यवाद अभी चुकि हम लोग इसलिए बोले क्योंकि अभी दो तीन मैना बाद चुनाओ आने वाला हम लोग आपकी सेवा में लगे हैं लेकिन कुछ हमारे बिरोधी लोग हमारे घाओं दियात में भोट बट औरने के लिए इदर से उदर हेलिकॉप्टर में घूम रहा है ध्यान रखिएगा ये हमारे आदिवासी मूलवासी बिरोधी कुछ आदिवासी मूलवासियों को अपना पोकेट में रख करके हम लोगों के बीच में एजन्ट बना करके भेज रहा है और हमारे राजनितिक तागत को कमजोर करना चाहता है एक समय था कि हमारे मूलवासी आदिवासी की तागत जब यहाँ पर फैट्रियों में हजारों के ताजाद में लोगों का बहाली होता था लेकिन आज एक बहाली करके देखिए तो पता चलेगा आपका बेटा बेटी का तो बहाली होता नहीं है लेकिन जो हमारा विरोधी लोगा जो पुंजी पतियों की जमात इन लोग का जरूर उदार हो रहा है आज आप लोगों का सेवा करते करते कोरोना काल में हमारे बड़े भाय जगर्नात मातो जी का निदन हो गया हाजी उसेनाजसारी साहब का निदन हुआ और हमारे इससे पहले पुर्व विधायक और मंत्री राजिंदर सिंग जी का भी निदन हुआ और आज इस राज को बचाने के लिए इतना बड़ा हमको कीमत चुकाना पड़ा है अगल बगल राज में आम आदमी लोग ऐसा मरता था लेकि जानवर मरता था मिट्टी दफन करने के लिए आदमी लोग को मिट्टी खताब जलावन के लिए लकडी खताब लेकिन इस राज में सांती पुरुव करोना को पार किया वो इसलिए हुआ कि हमारी महिला जीदी करोना काल में गाओ गाओ में दालभात की योजना बना करके हमारे मजदूर भाईयों को मुफ्त खिलाने का काम करता था और उसी दिन हमें संकल्प लिया कि हम आज इस राज की महिलाओं को अपने पैरों पर खड़ा करने का काम करेंगे और इसी लडाई में हमारे विपक्ष लगातार हम पर जूटा अरोफ लगातारा हमको पाच्छे मैना तक जेल में भी डाल दिया राजमितिक रूप से ये नहीं सकते हैं तो EDCBI लगा देते हैं ताकि हम लोग आपकी सेवा न कर पाएं ये देश का पहला राज है जो सब बुजूर्गों को जितना भी बुजूर्ग है जारकंड में सब को पैंसन देने का काम हो रहा है पहला ये राज आज हमारा बाल बच्चा लोग बिदेशों में पढ़ने के लिए सरकार मदद से बिदेशों में पढ़ाई करने जा रहे है आज डॉक्टर बनने के लिए मेडिकल कॉलेज खोली जा रही है इंगिनिरिंग कॉलेज खोली जा रही है लेकिन इनको ये रास नहीं आता यह लोग गरीबों के लिए उनको पैरों पे खड़ा करने के लिए इनके पास ना आशु है ना समिदनाय नहीं यह लोग एन के परकारें अपना बेपारी मित्रों को मदद पहुचाने के लिए सत्ता में आना चाहते हैं जनता इनको मदद नहीं करती है तो सरकार को भी खर दिने का काम करता है लेकिन जनता जब ठाल ले तो ऐसे ताकतवर को भी उठा के नीचे फेगने का काम सदियों से होता रहा है और इस बार भी किया जाएगा तो इसलिए सभी माताइंग बैने विसेस करिया बच्ची आई है बताओ यहां महिलाएं भी आई है आप लोगों को पैंसन के लिए रासन के लिए इन सब का कार्ड बनाने के लिए कितना वीडियो सीयों के यहां चक्कल लगाना पड़ता था ब्लोकों और दलालों का चक्कल ल समान रासी का कार्ड आपका रासन का कार्ड आपके दरवाजे और आपके पंचायत में बनता है आपको चकर लगाना का जरुत नहीं पड़ता है आज जिसस के लिए पदादी कारियों को तंखा मिलता है वह तंखा आपकी सेवा के लिए मिलता है लेकिन 20 वर्सों में हमारे विपश के लोगों ने बारती जन्तार्टी के लोगों ने इन पदादेकारियों का चमड़ा इतना मोटा कर दिया है कि इनका चमड़ा गरीब गुरुवाग लोगों के लिए नहीं है अब सिरफ मकमल में सोने वाले लोगों के लिए लेकिन आब हम लोगों ने चाबुक लगाया है कि गाउं गाउं जाना होगा टोला टोला जाना होगा और गरीबों की समस्यास का समधान करना होगा आज हमारी बज्जियां पढ़ रहे हैं इनको सावीतरी भाई फूले योजना से हम लोगों ने जोड़ा है ताकि ये लोग अपना पढ़ाई ना छोड़े ये डॉक्टर बले इंजिनियर बने इसके लिए हम लोगों ने गरुजी क्रेडिट कार्ड भी लाया है उसको बच्चियों को दिलाईए बच्चों को दिलाईए डॉक्टर इंजिनियर जब आप पढ़िएगा आपको बहुत ज़्यादा फिस देने की जरुद पढ़िग और गुरुजी क्रेडिट कार्ड लोगे बैंक में जाओगे तुरंट आपको 15 लाख रुपिया बैंक देने को लिए तियार हो जाएगा आपकी पढ़ाई के लिए तो तरह तरह की चीजे है बाते दिरे दिरे याद आ रही है और भी बाते हम भी बोलते चले जाएंगे इसलिए आप लोग का बहुत बहुत अभार और बहुत बहुत सुक्रिया यहाँ पर आज के इस सिलानयास उद्गाटन समारों में उपस्तित होने के लिए लेकिन याद रखिएगा आज हम लोगों ने कई कुर्बानिया दी है तब आज पदादीकारी गाउग गाउग जा रहा है आज बिजली हो आज सडके हो चाए अधार बुठसर रचना हो और गरीब गुरुवा को अपने पैर में खड़ा करने का बात हो आज रोटी, कपड़ा और मकान हर व्यक्ति की ज़रत है आज अबुआ आवाज के माध्यम से हर गरीब का आवाज देने का हम लोगों ने लक्ष तैक किया इसके लिए केंदर सरकार से हम लोगों ने पैसा मांग करके हम लोग का नाग गिस गया लेकिन पैसा ने दिया लेकिन अभी चुनाओ आया है पता चला है कि गरीबों का आवाज देने का पैसा है चार साल तक हम लोग का गरीब गुरुआ का पैसा इन लोगों ने अपने राज में जाके दे दिया हक अधिकार ऐसे नहीं मिलता है और अभी हम लोगों का एक लाग च्छतिस जार क्रोड रुपिया कोईला का बकाया अभी हम लोगों ने ठोक रखा है अभी वो भी दे दे रहे वो भी लेंगे और जैसे ही हम अभी हम लोग का ये संगर्स खतम होगा निश्चित रूप से वो अधिकार भी लेंगे हमें याद है हमारे जारकन के अंदुलनकारी लोग यही नहरा लगाते थे कैसे लेंगे जारकन, लड़के लेंगे जारकन तो हमारा भी यह नहरा है कैसे लेंगे अधिकार, लड़के लेंगे अधिकार तो इसके लिए फिर आसे थोड़ा बहुत हुज़त करना पड़ेगा करना करेंगे CBI-ED से घबराने का ज़रूत नहीं है अगर हक अधिकार लेना है, घरदवार संभालना है बाल बच्चों का भविस सुदारना है तो इसके लिए माबाप को थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा नसे तरूप से धिरे धिरे जिस तरीके से हम लोग बच्चों की पढ़ाई के लिए मौडल स्कूल हम लोगों ने बनाया है अभी 80CM उत्किस विद्धाले का संचालन हो चुका है सिख्चकों की बाली हो चुकी है अभी ये लगबग 5000 स्कूल बनेंगे और इसके रावा अभी सरम विबाग के तरब से अगले वित्वर से हर जिला में सरम विबाग के अवासिय विद्धाले बनाने का भी हम लोगों ने निर्णे लिया है जहां 500 से के लगबग हमारे गरीब गुरुआ के बच्चे उन होस्टलों में रह करके अपनी पढ़ाई करेंगे तो बहुत सारी चीज़े है हम लोग का कितना गाउद या चंद्रा निक्यारी का बच्चा है बच्चा है बच्चा बताओ जो डिये भी और डिपियस में पढ़ता हो संजेवियर में पढ़ता हो आज उसी के तर्ट पर हमने स्कूल सुरू किया आज हम लोगों ने जितने भी कल्यान विबाग के चात्रावास है आदिवासी चात्रावास हो हमारा है पूरे राज में जो पहली में बस्ता थी बाल बच्चा लोग अपना घरदुआर से चावाल लेके जाता था खाना भी बनाता था और ये कॉलेज भी जाता था लेकिन अब जितना चात्रावास है उन सभी चात्रावास में सरकार अनाज देने के लिए निड़े ले चुकी है अब बच्चों को खाना बनाने का ज़रुत नहीं है उसकों सिरफ पढ़ाई करना है खाना खिलाने का काम अब सरकार करेगी तो बाते बहुत है बहुत बहुत धन्यवाद ही निके बातों के साथ सब को जुहार